इम आई वाइट वेल का 20.5.6 का लेटेश अबडेट आ चुका है बहुत सारे डिवाइसेज के लिए जो के एक चाइना बीटा रोम है और इस वीडियो के अंदर मैं आपको क्या कुछ देखने को मिल जाता है जैसे कि आप सभी को पता है कि चाइना के बीटा के अंदर आपको गुलोबल सर्विसे देखने को नहीं मिलती है बट मैं और यहां पर प्लेश पर इनेवल कर रखाऊं अपको कम्प्लेट डीटेल मिलेगा बस आपको वीडियो को फूल एंटक वाच करना है हेलो एर्वण आयम एंगे एन्ट वर वाचिंग टेक ऑफिस और वीडियो में हम बात करने वाले है लेटेस्ट अपडेटेटे वरजिन जो की 20.5.6 है इसके बारे में और यह बहुत साइध डिवाइसे को सपोर्ट करता है तो मैं आपको यह भी बताम गा कि कि इनकी डिवा पर देखने को मिलता है डिवाइस ने जो कि रेडिमी का नोट सेट परो है बट यह बाके दर्स के लिए तो क्या को चेंज आएगा उस सब कुछ में आपको यह बताने वाला हूं चेंज लोग की बात करें तो चेंज लोग में कुछ चीजे नहीं है बस छोटी मोटी चीजे इंप्रूवड की गई है लेकिन अगर यहले में इसके प्रफॉइंस बगर के बात करें तो पहले से काफी जड़ा इंक्रीज हो गया है और जो वॉल्यूम स्लाइडर का एक बग था जिसके आपने मेरे रिवीव में देखा हुगा यह ठीक से काम नहीं कर रहा था आपको ज यह रिड्मी का यह अफिर बाके दस्रीज का जो के एंड़ॉड 9 पर रन कर रहा है ताप को डिसेंट पैनल में फ्लॉटिंग विंडो टेखनी को नहीं मिलता है लेकिन आपकर इंड्वाइड 10 वीवाई है ताप यहापे फ्लॉटिंग विंडो अगर यह यह यूज कर सकते जो कोई भी इस उस देखने को नहीं आता है तो यह आपको जो डिफ्रेंट डिखने को मिल जाता है उसके बार आई एक चेंज की बात करें कि यहाँ पर हमारा कैमरा है Note 7 Pro के लिए Redmi के Note 5 Pro बाके 10 के लिए चेंज नहीं हुआ है लेकिन Poco X2, K20 Pro और Poco F1 का जो पोर्ट रोमाय था उनमें मैं आपको दिखाया था कि कैमरा फुली चेंज हो चुका है ता भी कुछ डिवाइस के लिए है जो कैमरा ओल्ड वाला ही रखा गया है बट जल्ली जो इने भी चेंज देखने को मिलेगा जो कि Android 10 के बेस्ट पे लहेंगे वहीं पर आपको जो सेक्यूरिटी अप का अप्लिकेशन है इसे भी अपडेट कर दिया गया है तो पहले से काफे बेटर आपको रिस्पांस देखने को मिल जाता है इनके आइकन पेक में आपको हलका सा चेंजिंग देखने को मिल जाता है जो कि पहले वाला का आइकन तो सा डिफरेंट है क्योंकि यहां बें हर एक चीज अपडेट कर दिया गया है जैसके आपका गैलरी, म्यूजिक प्लेयर, थीम, कॉंटेक्ट, डाइलर, सेटिंग, कैमरा और बाखेत अचीज़े तो इस साइच चीज आपको बिल्कुली अप्टूडेट मिलती है यह पहले सापको रूटेट नहीं मिलता है क्योंकि यह ओफिशियल बिल्ड है ताइकर आप L1 के यूजर सो आपके लिए इंपोर्टेंट है तो मैं यही कहूँगा कि आप इस लोम को मत फ्लैस करना, यू का वेट कर लेना रहे बाद डान्वोडेंग की कि यह किनकिन को सपोर्ट करता है, किनकिन के लिए अवेलवल है तो उसके लिए आपको जो मेरे टेलिग्राम के इस चैनल को जो जो जोइन करना होगा जहां पर मैंने और रेटी यह सारे टानूट लिंक है जो शेयर कर दिया है आप देखते हो रेडमी का Note 8 Pro, K30 Pro, K20 और MI90 Pro, K35G, K34G जो कि Poco X2 है MIMX 3, MIMX 2S, CC 9 Pro, MIMX 10 जो कि एक ही नीम है सब तो अलालग कंट्री में कहा है तो नीम चल जेंज है MIMX 9 Lite या सी CC 9 उसकर MIMX 9T या K20 उसकर MIMX 9AC, MIMX 9 Pro 5G, MIMX 9 Redmi का Note 8 Pro जो कि अभी फिलाल मैं यूज कर रहा हूं MIMX 8 Lite, MIMX 8 Explore Edition, MIMX 8 SE, MIMX 8 और बागे दर रोम से भी आ गए है तो जिस तरीकी से अपडेट आ रहे हैं सारे डीटेल में आपको शेयर करता जा रहा हूं तो आप इस टेलिग्राम पे जोईन रहेते हो तो आपको हर एक मियू का जाए है वो क्लोज बीटा हो, EU का अपडेट हो, MI रूम का अपडेट हो या भी बागे दर ओफिसियल का अपडेट हो सब कुछ मैं आपको यहाँ पर प्रोवाइट करता रहता हूं मैंने एक फुल कंप्लीट वीडियो दिया इसके उपर कि किटनी की फीचर्स आपको मिलते हैं MI2L की और से और किस तरीके से वो काम करते हैं तब उस वीडियो को वाच के लेना उसके और आपको कोई यह प्रोव्म नहीं आएगा इनके फीचर्स के बारे में जानने से रिलेटेड तो गाइच मैंने नेक्ट एपिसोड में नेक्ट अपडेट के साथ तब तक लिए बाए